हेलो दोस्तो मैं हूं सुबरोतों दुस्तो आज हम जानेंगे Solar Rebun का बारे में दोस्तो ये Solar Rebun को हम PvE Tabbing Rebun बोलके भी जानते हैं दोस्तो ये Rebun क्या होता है दोस्तो ये Rebun है Thin Flim Thin Flim एक Conductor है जिसके अंदर कारेंट फ्लो होता है जो हम सोलर मॉडूल बनाने के लिए यूज करते हैं इसलिए हम सोलर रीबॉन बोलता है दो कοøई भी लो तिकनज और से लेधि की कोई भी पार्ट को हम रीबॉन भोलके जानते हैं ठीक है तो यहांपे जो सोलर रीबन度 है यह solar ribbon basically जो इसका जो raw material है यह copper से बनता है और copper के उपर हलका सा coating के लियार रहाता है जो silver color के आपको दिखता है जो SNPB और साथ-साथ AG की होता है तो physical properties के पर में हम थोड़ा जानकरी कर लेते हैं इसकी जो basic material है यह copper है और material की जो purity है यह 99.9% copper में है इसकी conductivity के बात करें तो 99% है अंदर elongation properties रहता है elongation मतलब flexible ठीक है जो गेटा देने तो 25% होता है और इसकी जो ब्यार कोटिंग जो ब्यार कोटिंग होता है मतलब यह जो material है को रीबन जो है रीबन की दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है ठीक है एक है ब्यार material जो हम copper बोलके जानता है तो उसको हम ब्यार बोलते है ब्यार material बोलते है यह रीबन की जो पार्ट है ब्यार material जो copper होता है और एक कोटिंग होता है दोनों को मिला के pop app thickness होता है तो जब आपको data sheet में दिखना है मिलता है ये दो अलग-अलग पाड में होता है एक बियार मैट्रियाल कितना है और एक coating कितना है दो मिलाके होता है तो दोस्तों यहां पे जो coating होता है एक coating total तीन टाइप का होता है एक SNPB का होता है जिसकी ratio 63 33 37 भी होता है और 60 40 भी होता है और एक होता है SNPB and AG का होता है जिसकी रेशियो 62 36 and 2 होता है और SNPB SNPB और copper का भी होता है जिसकी रेशियो 95.5% 3% and 0.5% ये रेशियो में होता है तो दोस्तों इसकी melting point के हम बात कर रहें तो ये melting point जो है जो SNPB के हम बात कर रहे हैं ये SNPB 180 degree Celsius to 183 degree Celsius temperature से melting point शुरू होता है next जो है SNPB AG की जो material की बात किया इसकी melting point है ये melting point 179 degree Celsius में होता है और जो SNPB and copper coating है वो 270 degree Celsius से शुरू होता है तो ये जो temperature जहां से melting point इसी के उपर करके जो हम stabbing की जो parameter set करते है temperature इसी के उपर करके हम set करते हैं तो दोस्तों आभी हम जानते हैं यह जो मेटेल की थीगनेस है यह थीगनेस कितना होता है उपर के उपर जब इसको कोटिंग किया जाता है ताब इसकी जो थीगनेस होता है पार सिंगल साइड में मतलब एक साइड है और एक साइड है तो यह जो सिंगल साइड में पार सिंगल साइड में 10 to 40 सब्सक्राइब करते हैं तो यह पर चाहिए कि दना कास्टोमर को चाहिए कि दना प्राइज में चाहिए तो इसके उपर करता है करते हैं 10 to 14 micron के जिमें customer की requirement की हिसब से final किया जाता है ठीक है तो दोस्तों अभी हम जान लेते हैं ribbon की type की बढ़े में तो यह जो ribbon को हम हमारा जो नेड्स होता है मॉडूल के लिए जो नेड्स होता है नेड्स के उपर हम डिपेंड करता है दो टाइब में हम इसको डिवाइड करते हैं एक है इंटर कनेक्टर रिबॉट और एक है बाजबार रिबन तो इंटर कनेक्टर रिबन क्या है एंटर कनेक्टर रिबन जो होता है ए तो इसको ब्रास बास बार को जोडते हैं करते तो उसी कोड़कर करके इसको बास बार रिबॉन कहा जाता है दोस्तो आपकी जानकर के के लिए बता दू कब अब की위 में आ इंडिया में बहुत शारी अन्म है आउल यह दो टानेड़न और पांज वारी बने एकुली मोपर इंजनेटर नेम है तो यह जो लैबॉर्टरीज से हमारा काफीर दूतर चपुल हे he boy यह सभी जो एंटरक्नेक्टर रिबन है यह सेेल को क्नेक्टर के leएए यूजस होता है इसलिए इसको सेल कणेक्ट भी बोल सकते हो क्या इंटर कनेक्टर भी बोल सकते हो और दूसरा जो बाजबा रिबन है कि स्ट्रींग कनेक्टर ने के लिए यूज होता है इसलिए इसको स्ट्रींग कनेक्टर रिबन भी बोलता है तो इसको स्ट्रींग कनेक्टर रिबन क्या इसको बाजबा रिबन भी बो तो जो interconnect ribbon होता है, interconnect ribbon की जो thickness होता है, यह interconnect ribbon की thickness आपका 150 से 300 micron तक मिलेगा, और इसकी जो width होता है, 0.7 mm to 2 mm तक होता है, और बाजबार जो ribbon होता है, यह बाजबार ribbon की जो width होता है, width 3 mm to 6 mm तक होता है, और इसकी जो thickness होता है, यह 200 micron से आपको 400 micron तक इसको thickness में आपको मिलेगा, तो इसकी thickness होगे, अब भी दोस्तों और एक categorize सबसे हम इसको divide कर सकते हैं, इसकी जो quality है, और यह ribbon की जो safe है, basically यह interconnector ribbon के उपर के आ जाता है, तो इसकी जो safe और quality के उपर ribbon करके, interconnector ribbon को 3 category का हमें मिल सकता है market में, जैसे कि आए एक है आपको non-structure pv ribbon, और दूसरा है structure pv ribbon, और तीसरा है oval shape pv ribbon, रिबन पे AC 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 आपको structure मिलेगा, जिसमें क्या होता है, light जब आता है sunlight, sunlight इसके उपर आता है, फिर इसको reflex होके glass में जाता है, फिर आप भी return होके cell में आता है, मतलब highly यह effective है, high performance ribbon भी इसको हम भोल सकते हैं, दूसरा है जो non-structure, unstructure होता है, जो unstructure ribbon का क्या होता है, unstructure ribbon एक पूरा ऐसा plane होता है, जिसमें ऐसा light आता है, ऐसा reflect होता है, direct क्या करते हैं, और ribbon के heat भी करते हैं, तो इस type का आपको unstructure ribbon भी मिलेगा, और तीसरा है oval shape का, oval shape इस type का होता है, ऐसी, जैसे आपको photos में दिख रहा है, तो oval shape का भी होता है, यह तीन type का ribbon होता है, तो इस तीन type का ribbon का quality है, यह भी dependence dependence होता है, तो दोस्तो, I hope आपको वीडियो पसंद आया, और comment box में जाके आप बताए, आपको कौन सी ribbon आपको पसंद आया, जो structure wise मैंने बताया, तो यह structure wise कौन सी ribbon आपको पसंद आया, और कौन सी ribbon अच्छा है solar industry के लिए, आप comments box में जाके लिखिए, और आपकी comment के उपर मैं बाद में एक वीडियो बनाऊंगा, तो दोस्तों, finally मेरा वीडियो पसंद आये, तो please like कीजिए, दूसरे को भी share कीजिए, और आभी तक subscribe नहीं क्या, तो subscribe भी कर लिजिए, finally, thanks for watching.